अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, इजराइल ने masjid Aqsa पर मिसाइल से हमला कर दिया। ये खबर सुनते ही सारी दुनिया में खलबली मच गई। दोस्तों, ये कोई झूठी खबर नहीं बल्कि ये सच्ची खबर है। कुछ दिन पहले जिस जगह पर masjid Aqsa है उस जगह पर इजराइल का आयरन ड्रोन सिस्टम के हॉर्न बजने लगे और masjid Aqsa के आसपास जो यहूदी थे वो सभी इधर-उधर भागने लगते हैं। ये आयरन ड्रोन का हॉर्न तभी बजता है जब इसके एरिया में कोई मिसाइल गिरने वाली होती है। इस पर इजराइल का कहना है कि हमास ने जो मिसाइल दागी थी वो masjid Aqsa पर गिरने वाली थी, लेकिन हमारे आयरन ड्रोन सिस्टम ने उस मिसाइल को ऊपर ही ख़त्म कर दिया, वरना वो मिसाइल masjid Aqsa पर गिरती और masjid Aqsa टूट जाती। और इसी खबर को लेकर के इजराइल ने यूनाइटेड नेशन में भी इस बात को उठाया कि अगर हमारा आयरन ड्रोन सिस्टम उस मिसाइल को ऊपर ही ना ख़त्म करता तो वो मिसाइल masjid Aqsa पर गिर जाती। लेकिन दोस्तों, अब सोचने वाली बात यह है कि ये जो वीडियो वायरल हो रही है, इस वीडियो में ना तो कोई मिसाइल दिखाई दे रही है और ना ही आयरन ड्रोन सिस्टम ने अगर उस मिसाइल को ख़त्म किया, ना ही उसका कोई धमाका दिखाई दे रहा है। बस सिर्फ हॉर्न बज रहे हैं और लोग इधर-उधर भागते जा रहे हैं। दोस्तों, सोचने वाली बात ये भी है कि हॉर्न तो किसी भी तरीके से बजाया जा सकता है, लेकिन हमास तो कतई ऐसा नहीं करेगा कि जिस मस्जिद के लिए वो अपनी जान दे रहे हैं उस मस्जिद पर वो मिसाइल दागे। दोस्तों, ये सब इजराइल की ही चाल है कि इस तरीके से कई बार करके दिखाया जाए, फिर उसके बाद एक बार अपनी ही मिसाइल को masjid Aqsa पर दाग दिया जाए और masjid Aqsa को तोड़ करके ये कहा जाए कि हमास ने मिसाइल दागी और ये मिसाइल आकर के masjid Aqsa पर गिर गई और masjid Aqsa टूट गई। दोस्तों, यहूदियों का ये एक बहुत बड़ा प्लान है, उनकी साजिश है कि जो असल masjid Aqsa है, यानी कि ये जो काली गुंबद वाली masjid Aqsa है, इसी को मिसाइल के जरिए से तोड़ दिया जाए और जो पीली गुंबद वाली ये मस्जिद जिसे डोम ऑफ रॉक कहते हैं, इस मस्जिद को सही सलामत रखा जाए। अब जब masjid Aqsa को जो असल वाली है उसको अगर तोड़ दिया जाता है तो वहीं पर हैकल सुलेमानी को बना लिया जाएगा और फिर पूरी दुनिया मिल करके हमारा कुछ नहीं कर सकती और ख़ास करके जो मुस्लिम मुल्क हैं वो भी हमारा कुछ नहीं कर सकते। दोस्तों, आपको बता दें कि जो इजराइल का प्राइम मिनिस्टर है बेंजामिन नेतन्याहू, उसने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि हमारा हैकल सुलेमानी थर्ड टेंपल का स्ट्रक्चर तैयार है और हम इसको बना कर रहेंगे और तमाम मुस्लिम मुल्क हमारा कुछ भी नहीं कर सकते। और दोस्तों, ये जो इज़राइल और हमास के बीच जंग चल रही है, इस पर पूरी दुनिया का यही कहना है कि फ़ौरन सीज फायर किया जाए, लेकिन इस पर इज़राइल राज़ी नहीं हो रहा क्योंकि इज़राइल का तो कुछ और ही प्लान है। दोस्तों, ये जो जंग छिड़ी गई है, कहीं ना कहीं इसमें इज़राइल का ही पूरा हाथ है कि इस जंग के बहाने हम masjid Aqsa को तोड़ देंगे और वहाँ पर अपना हैकल सुलेमानी को फिर से बना लेंगे। दोस्तों, यहूदियों का मानना है कि जिस दिन हैकल सुलेमानी बन गया उसी दिन हमारा मसीहा, जिसे मुसलमान दज्जाल कहते हैं, वो आ जाएगा और जब दज्जाल आ जाएगा तो उसके साथ मिलकर के हम पूरी दुनिया पर कब्ज़ा कर लेंगे और सारी दुनिया पर हमारी हुकूमत हो जाएगी। क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक बड़ी निशानी दज्जाल का आना है। दोस्तों, कुछ लोगों के जहन में ये भी सवाल आता होगा कि जब यहाँ पर पहले से हैकल सुलेमानी बना हुआ था, बाद में इस तरीके से masjid Aqsa को बनाया गया, तो फिर ये जगह तो यहूदियों की हुई। तो दोस्तों, हम यहाँ पर आपको बताना चाहते हैं कि जब आदम अलैहिस्सलाम आए तो अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को मस्जिद हराम और masjid Aqsa की नींव रखने को कहा। तो जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने मस्जिद हराम की नींव रखी, उसके ठीक चालीस साल के बाद masjid Aqsa की नींव वहाँ पर रख दी, जहाँ पर यहूदियों का हैकल सुलेमानी जिसे कहते हैं। उसके बाद तमाम नबी आते गए और अपने अपने तरीके से masjid Aqsa को अलग अलग तरीके से बनाते चले गए। लेकिन जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम आए तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने वहाँ पर masjid Aqsa की तामीर के लिए कहा, जो जिन्नातों और इंसानों की मदद से वहाँ पर masjid Aqsa की तामीर हुई। अब इसी इमारत को जो यहाँ पर तामीर की गई थी उसे मुसलमान masjid Aqsa कहते हैं और इसी जगह से हमारे हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेराज के सफ़र पर जन्नत में गए थे, जो असल में है और इसी चीज़ को यहूदी हैकल सुलेमानी कहते हैं, यानी कि सुलेमान अलैहिस्सलाम का बनाया गया इबादत गाह। अब जबकि तौरेत जो यहूदियों के पास किताब है, जिस पर हम सब मुसलमान का भी अकीदा है कि तौरेत आसमानी किताब है, ये अल्लाह तबारक व तआला की किताब है। लेकिन दोस्तों, इन यहूदियों ने इस तौरेत किताब को पूरी तरह से बदल दिया, इसमें अपने हिसाब से बातें लिख दी, इसमें जो सच्ची बातें थी उसको मिटा करके अपने तरफ से बातें लिख डाली। इन लोगों ने जो काम अच्छा लगा करने को, जैसे सूद, जिना, शराब, ये सारी बातें किताब में लिख डाली और जो काम करने को मना किया गया था उन कामों को मिटा दिया गया। उस कामों को इन लोगों ने मिटा करके अपने तरीके से अपनी पूरी बात लिख डाली और इस पूरी तौरेत किताब में छेड़ बदल करके इसकी असल शकल से ही इसको बदल दिया। दोस्तों, यहूदियों में कई तरह के फ़िरके पाए जाते हैं। अगर आप इनके हर फ़िरके की तौरेत किताब को देखेंगे तो आपको उसमें बहुत सारे फ़र्क नज़र आएंगे, क्योंकि उनके हर फ़िरकों ने अपने अपने मुताबिक तौरेत किताब में बदल छेड़ कर डाली है। दोस्तों, अब यहूदियों की ज़िंदगी का यही मकसद है कि किसी भी तरीके से masjid Aqsa को तोड़ करके वहाँ पर हैकल सुलेमानी को बनाया जाए और फिर अपने मसीहा दज्जाल को बुलाया जाए और पूरी दुनिया पर राज किया जाए। हर कोई हमारी इज्जत करेगा, हर कोई हमारी बात मानेगा और हम पूरी दुनिया के लोगों पर अपनी हुकूमत करेंगे। और दोस्तों, वो दिन भी जल्दी आएगा कि जब यहूदी masjid Aqsa पर मिसाइल से हमला करेंगे और इसका इल्ज़ाम हमास पर या किसी और पर लगा देंगे और masjid Aqsa को तोड़ करके हैकल सुलेमानी की तामीर करेंगे और सारी दुनिया के मुसलमान यूं ही बैठ कर के तमाशा देखते रहेंगे, जिस तरीके से अब वो तमाशा देख रहे हैं कि किस तरीके से इज़राइल पूरे गाज़ा को तबाह और बर्बाद कर चुका है, वहाँ के फ़िलिस्तीनियों की जान ले रहा है, बच्चों की, औरतों की, बूढ़ों की, जवानों की, सभी को बेदर्दी से उनकी जानें ले रहा है और हज़ारों की तादाद में अपने जेल में फ़िलिस्तीनियों को बंद करके रखा हुआ है, जिसमें औरतें, बच्चे, बूढ़े सभी शामिल हैं और उन पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ रहा है। उन पर इस कदर के जुल्म सितम किए जा रहा है कि कोई इंसान जानवरों पर भी इस तरीके से नहीं करता। एक अंधेरी कोठरी में उनको बंद करके रखा है जिसमें ना तो हवा जा सकती है और ना ही रोशनी। उनको खाने के लिए खाना नहीं, पीने के लिए पानी नहीं और इस पर उनको बुरी तरह से पीटा जाता है और न जाने किस किस तरीके से उन पर जुल्म सितम किए जा रहे हैं। वहाँ के लोगों का जो बताना है कि उन पर किस तरीके से जुल्म सितम किए गए हैं, अगर आप सुन लेंगे तो आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। और जो छप्पन मुल्क के हुक्मरान हैं यूं ही तमाशा देख रहे हैं और अपनी अय्याशियों में मगन हैं। लेकिन दोस्तों, हमास, हिजबुल्लाह, हूती इन संगठनों ने इज़राइल के नाक में दम करके रख दिया है। इज़राइल को लोहे के चने चबवा दिए हैं। जहां पर हमास इज़राइल के टैंकों पर टैंक उड़ा रहा है, वहीं हिजबुल्लाह इज़राइल से मिसाइल पर अटैक पर अटैक कर रहा है और जो यमन के हूती हैं वो लाल सागर में इज़राइल की जहाज़ पर हमला कर रहे हैं और उसे हाईजैक कर रहे हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों की मदद फरमाए, फ़िलिस्तीनियों की मदद फरमाए। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। दोस्तों, इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करिए, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।